रबी सीजन में गेहूं, चने के बाद sarson की खेती सबसे अधिक होती है। अब तक प्रमुख तिलहनी फसल sarson की बोवनी तेरह दशमलव आठ शून्य लाख हेक्टेयर में हुई है, जबकि गत वर्ष भी इतनी ही थी। इस वर्ष चौदह दशमलव शून्य छह लाख हेक्टेयर का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। आम धारणा है कि जनवरी में मौसम इसी तरह अनुकूल बना रहा तब रिकॉर्ड उत्पादन होना तय माना जा रहा है। sarson का नौ दशमलव पाँच शून्य लाख टन का स्टॉक है, इसलिए नई फसल आने तक आपूर्ति की कोई समस्या नहीं रहेगी। निर्यात मांग सुस्त है, इससे बाजार विशेषज्ञ यह अनुमान जाता रहे हैं कि भाव ज्यादा नहीं बढ़ पाएंगे। आइए जानते हैं इस वर्ष sarson के भाव क्या रहेंगे। sarson की पैदावार अच्छी होने की संभावना। जानकार वर्ग का मत है कि गत वर्ष देश में sarson की बोवनी सत्तानवे दशमलव एक तीन लाख हेक्टेयर में हुई थी, लेकिन मौसम अनुकूल नहीं होने से उत्पादन 113 लाख टन हुआ। कृषि मंत्रालय के अनुसार अभी तक एक सौ दो दशमलव तीन आठ लाख हेक्टेयर में बोवनी हो चुकी है। इसके अलावा इस वर्ष बोवनी के समय से ही मौसम अनुकूल बना हुआ है। पौधों की बढ़त भी अच्छी है। sarson उत्पादक सबसे बड़े राज्य राजस्थान में बोवनी चार दशमलव एक पाँच कम हुई है। इसकी एक वजह जीरे की बोवनी बढ़ना भी हो सकती है। दूसरी ओर गुजरात में जीरा, सौंफ, इसबगोल के साथ केवल sarson की बोवनी में बारह दशमलव छह एक प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में बत्तीस प्रतिशत अधिक हुई है। sarson के भाव 2024 में यह रहने की संभावना। नए वर्ष में sarson का उत्पादन गत वर्ष से काफी अधिक हो सकता है, बशर्ते मौसम अनुकूल बना रहे। एक अनुमान के अनुसार नए सीजन में 125 लाख टन या इससे भी अधिक उत्पादन की संभावना है। नए सीजन में sarson की MSP पाँच हजार छह सौ पचास रुपये है। सहकारी संस्थाओं द्वारा बड़ी मात्रा में खरीदी नहीं किए जाने के बाद MSP से नीचे बिकना लगभग तय है। इसकी और बड़ी वजह खाद्य तेलों के भाव काफी निचले स्तर पर आ गए हैं। इससे भी sarson सस्ती बिक सकती है।